Question number three, daily wages of 45 workers in a factory are given below. Daily wages rupees में दे रखा है, 300 मिलते हैं 6 वर्कर्स को, क्योंकि नंबर ऑफ वर्कर्स 6 लिखे हैं। 375 मिलते हैं 8 वर्कर्स को, 459 को, 525 12 को, 610 को। तो आपको निकालना क्या है? आपको निकालना है find the median and the mean. और जब आपके ये दोनों निकल जाएंगे तो आप यूज करेंगे एम्पेरिकल फॉर्मूला और उससे क्या कैलकुलेट करेंगे उसका मोड। तो ये एम्पेरिकल फॉर्मूला क्या होता है वो ये देखिए पीछे वाले पेज पर लिखा है, देखो using empirical formula for calculating mode. अगर आपको मोड निकालना हो तो 3 median माइनस 2 mean, ये फॉर्मूला होता है कौन सा, एम्पेरिकल। तो आप मीन की वैल्यू यहाँ रखें, मोड की रखें, इसको सॉल्व कर लें तो आपका आंसर क्या आएगा, मोड। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक टेबल बनाते हैं जिसमें ये सारी वैल्यू और ये लिखी हो। तो देखो हमने क्या किया, जो daily wages थे 300 उसको यहाँ लिखा, 375 यहाँ लिखा, 450 इधर, 525 इधर और 600 इधर। ये क्या है हमारे एक्सआई daily wages हैं ये। और फिर नंबर ऑफ वर्कर्स जो थे, जैसे 300 रुपीज़ वेजेस जो मिलता है 6 वर्कर्स को मिलता है, तो 300 के आगे 6 लिख दिया। तो ये हमारी फ्रिक्वेंसी है, नंबर ऑफ वर्क, वर्कर्स हमारे क्या हैं, एफ आई। ये है क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी। ये कैसे निकलती है, पहले आपने 6 लिखा, फिर 6 में आपने 8 को ऐड किया तो क्या आया 14। 14 में आपको, आपने 9 को ऐड किया तो क्या आया 23। 23 में 12 ऐड किया 35, और 35 में 10 ऐड किया 45। तो ये क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी ऐसे निकलती है। और आपको निकलना पड़ेगा X I F I. X I कहाँ है देखो, एक्स आई है ये, और एफ आई देखो कहाँ है, एफ आई है ये, और ये दोनों की क्या है मल्टीप्लाई। तो एक्स आई की मल्टीप्लाई एफ आई से करनी पड़ेगी, तो 300 की 6 से करोगे तो ये आएगा, 375 की 8 से करोगे ये आएगा, 450 की 9 से करोगे ये आएगा, 525 की 12 से करोगे ये आएगा, 600 की 10 से करोगे 6000 आएगा। अब आपको क्या करना है, इन सबका सम कर लेना है, समेशन कर लेना है, यानी कि ऐड क्या एफ आई एक्स आई को। तो एफ आई एक्स आई वाली सारी टेबल ऐड करके ये आया 21150, और जो एफ आई थे उन सबको ऐड करके आया 45। आई होप आपको इतनी बात क्लियर हो गई होगी। तो अब हम सबसे पहले क्या निकालेंगे, मैं निकालता हूं सबसे पहले median. तो median निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए median निकालने के लिए आपको एन की वैल्यू फाइंड करनी है पहले। देखो एन की वैल्यू क्या है, एन की वैल्यू होती है सी एफ का टोटल। तो सी एफ का टोटल देखो लास्ट में 45 हुए, या फिर आप ऐसे भी समझ सकते हो कि सारी टर्म कितनी है, मतलब कितने वर्कर्स हैं सारे ऐड करके क्या आया 45। आप यहाँ से भी देख सकते हो। तो एफ आई जो है ना, नंबर ऑफ टर्म्स है 45, ये 45 वर्कर्स हैं सारे। तो एन की वैल्यू हो गई 45, तो 45 इवन है या ऑड, तो आप कहोगे वो ऑड है। और मैं निकालने क्या जा रहा हूं, median. तो median निकालना किसके केस में, जब ऑड हो वैल्यू, तो होता है formula n plus one upon two इतना ऑब्जर्वेशन। और सॉल्व करें इसको, एन की वैल्यू रखता हूं मैं 45 और प्लस वन उसमें ऐड करता हूं अपॉन टू इतना ऑब्जर्वेशन। और सॉल्व करते हैं तो ये कितना आएगा 46 अपॉन टू इतना ऑब्जर्वेशन। अब आप इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा 23 ऑब्जर्वेशन। अब आप देखो क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में 23 कहाँ आएगा, तो क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में 23 देखो कहाँ आ रहा है, देखो ये आ, ये आ गया। तो इसमें ये देखना है आपको 23 ये जो आया है 23 ऑब्जर्वेशन, इसमें एक्स आई की वैल्यू क्या है, तो एक्स आई की वैल्यू कितनी है देखो ये रही, कितना 450। तो हमारा जो median आया है वो कितना है 450। तो आप लिखोगे median इक्वल्स टू 450। तो ये 450 रुपीज हमारा क्या आ गया है median. अब आपको क्या करना है, आपको निकालना है क्या चीज, mean. क्यों, median पूछा था, अब mean निकालो। तो mean के लिए आप क्या करोगे, mean के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है summation F I X I upon summation F I. अब देखो एफ आई एक्स आई समेशन क्या है वैल्यू, वो ये रही, कितनी है 21150, और एक्स आई कितना है, एक्स आई है 45। तो आपको इससे इसे डिवाइड कर देना है, 45 से डिवाइड कर देना है किसको, 21150 को। तो देखो ये 45 है और ये लगभग 200 है, तो 45 फोर जा होता है 180, तो फोर जा 180 माइनस करोगे 11 में से 1 में से 0 गया 1 बचा, 11 में से 8 गए 3 बचा, फाइव इधर आया, फोर्टी फाइव का टेबल ऐसे पढ़ो थ्री हंड्रेड फिफ्टीन से ज़्यादा ना हो, सेवन टाइम्स पढ़ोगे तो थ्री हंड्रेड फिफ्टीन आ जाएगा। नीचे ये ज़ीरो आया तो डिवाइड ब्रेक हो गया, ज़ीरो आ गया, तो फोर सेवेंटी आया हमारा क्या चीज़, हमारा आया है मीन। तो मीन आ गया है हमारा कितना, फोर सेवेंटी। अब देखिए हमसे उसने पूछा क्या था, उसने कहा था यूजिंग एम्पेरिकल फार्मूला कैलकुलेट। तो आप लिखना बाय एम्पेरिकल फार्मूला, बाय क्या होता है फार्मूला, देखो क्या होता है, ये ये जो है ये है फार्मूला, ठीक है, three median minus two mean. तो मोड की वैल्यू निकालनी है तो वो होता है three median minus two mean. अब देखो थ्री को तो ऐसे लिखा और median कितना है, देखो median कितना है, median हमारा क्या है फोर सेवेंटी, तो फोर सेवेंटी और माइनस थ्री mean, mean कितना है हमारा फोर सेवेंटी, सॉरी median हमारा कितना है फोर फिफ्टी, ठीक है फोर फिफ्टी, और माइनस टू mean, mean कितना है हमारा फोर सेवेंटी। मल्टीप्लाई करो तो जीरो फाइव थ्री वन, ये तो मल्टीप्लाई करके ये आया, माइनस फोर्टी सेवन टू जा होता है नाइन्टी फोर, तो नाइन फोर जीरो। अब इसको माइनस कर लो तो जीरो वन फोर, तो फोर हंड्रेड टेन हमारा क्या आया है मोड। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर।